या कोई भी सब्जेक्ट मान सकते हैं, कि हमें ये वाला सब्जेक्ट नहीं आता हम कैसे करेंगे, तो मेंस जब तक होता है, तक तक तो हम लाजली हम प्रिपेर्ड हो जाते हैं, हमें अंदाजा भी हो जाता है, प्रि में आपको ये सब चीजें बहुत जादा सोचने की ज़रूरत नहीं है, जितना मैंने देखा है, 40 प्रतिशत अगर आपके नंबर प्रि में आते हैं, जो हम देखते हैं पिछले एक्जाम के बारे बे, 40 प्रतिशत में आप प्रि कॉलिफाई कर जाते हो, तो उससे ज़्यादा प्रि का लोड लेने की ज़रूरत नहीं होती है, ठीक है, तो अगर आपको मिलाके अगर आपके 4-5 सबजेक्ट भी ऐसे हैं, जिन पे आपको कमांड है, उसके साथ में आपको जब यहाँ पे इसमें मैं यह बताना चाऊंगी, कि आपको पेपर की प्रक्टिस करना ज़रूरी होती है, देखे, पढ़ना एक अलग चीज होती है, और एक् stop acceptable छीज होती है, exam attempt करना एक art जादा होती है, ठीक है, और यह कोई यूनिवर्सल आर्ट नहीं है कि कोई एक व्च्टी आपको ब प्लस माइनस अपने और एक्जाम के और टाइम लिमिट इन सब को ध्यान में रखते हुए आपको खुद को अपनी एक पेपर अटेम्ट करने की आर्ट डेवलप करना बहुत बहुत जरूरी है जो प्री के लिए भी मैं कहूंगी और जो मैं में इसके डिस्क्रिप्टिव पे मांच नंबर एक्फ्रा ले जाता है, कम से कम कह रही हूँ मैं, ठीक है? हर एक पेपर में, मैंस का मैं कह रही हूँ, ठीक है? और प्री में भी वो व्यक्ति लेके जाएगा जाधा नमबर, जो आपके नॉज़ज पे बेस और जो सिर्फ उर सिर्फ पेपर अटेम्ट करने की आपकी art पे based होगा तो इसके लिए जो चीज ज़रूरी है वो ये है कि आप हर एक test paper यहाँ पे देंगे ठीक है तो जितने भी test paper होंगे यहाँ पे pre के लिए, mains के लिए वो आप सारे दें क्योंकि ये जो paper attempt करना है ये अगर आप सीख जाते हो तो आप थोड़ा edge ले लेते हो दूसरे students पे एक और चीज जो सबसे ज़्यादा important है syllabus देखने के जितनी ही important है वो ये है कि आप previous years के question paper देखे IAS के देखे, RAS के भी देखे उससे क्या होगा कि आप कोई भी topic पढ़ेंगे topics तो ऐसे हैं जो आपने मेरे ख्याल से graduation में भी पढ़े होंगे आपने अगर syllabus देखा है तो क्या syllabus में ऐसी चीज़ें हैं या जो अगर मालो graduation में आपका subject था उससे कुछ अलग चीज़ें तो नहीं है न वोई चीज़ें हैं अगर मालो आपने अगर history पढ़ी है graduation में तो अगर आप topics देखेंगे तो topics तो वो ही हैं कुछ अलग नहीं है इवन आप paper देखेंगे तो paper भी वैसा ही होता है paper में कुछ extraordinary नहीं होता extraordinary सिर्फ और सिर्फ आपके answers होते हैं वो सकते हैं सबके नहीं होते हैं वो सकते हैं और वो जो आपके answers होते हैं वो यह आपको मार्स दिलाते हैं तो अगर आप previous years के question paper ध्यान में रखोगे कोई भी topic जब आपको पढ़ाया जा रहा है या जब आप पढ़ रहे हो अगर आपको पता है कि इस topic में से किस तरह के questions आते हैं तो आप उसको उसी point of view से पढ़ेंगे ठीक है तो यह बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि किस topic को कितना weightage देना है और वो topic पढ़ते हुए आपको यह पता होना जाए कि इस topic में से इस तरह के questions पूछे जाते हैं तो यह सब चीज़ें आपको ध्यान में रखनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है एक जो सबसे ज़्यादा important चीज होती है मेंस के point of view से वो होती है आपकी writing practice उसको कोई beat नहीं कर सकता writing practice आपकी होनी चाहिए क्योंकि फिर से मैं यही कहूंगी competitive exam है ठीक है question paper आप देखोगे बहुती simple simple question आते हैं ऐसा तो कोई अलग question नहीं आता 60% question ऐसे होते हैं जो सबको आते हैं 40% question ऐसे होते हैं जो किसी को भी नहीं आते हैं यह होता है reality यही है exam की 30% paper सबको आएगा 40% paper किसी को नहीं आएगा एक्जाम से बाहर आके आप किसी से भी पूछेंगे, सब कहेंगे, हाँ मैंने ये question कर दिये है, मेरा paper ये बहुत अच्छा हुआ है, और जो लोग सब ठीक ठाक है, जो बिल्कुल नहीं पढ़ेंगे, उनकी नहीं कह रही हुँ मैं, लेकिन यही reality होती है, कि 30% question सबको आते होते हैं, तो फिर अंतर कैसे आजाता है इतना, सिर्फ और सिर्फ आपकी answer writing से आता है, ठीक है, अब वो answer writing आपकी कैसे develop होगी, आप लगातार practice करेंगे तब develop होगी, कैसे आपका answer है, वो informative भी होना चाहिए, और उसमें कुछ एक x factor भी होना चाहिए, जो appeal करे examiner को, आपको पता ह examiner कोई भी answer नहीं पढ़ते हैं, ठीक है, वो कोई भी answer नहीं पढ़ते हैं, क्योंकि वो इतने experience होते हैं कि copy check करते वक्त, अगर किसी answer में कुछ पढ़ने लायक नहीं है, वो उनको देखते ही पता चल जाता है, तो आपको अपना answer ऐसा बनाना है, कि examiner उसको पढ़े, अगर कि ये हमारा कोई college का exam नहीं है, जहां पर हमको first division लानी है, या हमें certain percentage score करने है, हमें ऐसे answer लिखने हैं, जो सबसे हटके हो, जो सबसे ज़्यादा आपको marks दिलाते हूं, ठीक है, तो ये चीज हमेशे धिहान में रखी, शुरू से आप writing practice करिए, और जब मैं कहते हूं कि आप पुराने previous years के question paper पढ़िए और आप answer writing शुरू करिए, उसके लिए आप ये wait नहीं करें, कि आपको ये topic अभी अच्छे से नहीं आता है, तब आप पढ़ोगे, तब आप करोगे, आप किसी भी दिन daily आपको तो answer लिखने हैं, ठीक है, आपको अगर कोई topic पढ़ा दिय है, आपने पढ़ लिया है, तो आप उसमें से करो, नहीं किया है, तो आप कोई भी paper उठा करके उसको करो, भले ही आप उसके लिए material question पढ़ने के बाद में आप search कर लो, आप book में से पढ़ लो या कुछ भी कर लो, पढ़ने के बाद भी आप लिखो, अब ऐसा नहीं है, आ पहले open book ट्रक के लिख लो, ऐसा मैं किसलिए कह रही हूँ, जैसा मैंने बताया पहले, कि question बहुत simple होते हैं, और आपको देख के लगेगा, कि मैं इसका answer लिख दूगी, ठीक है, लेकिन ये मेरा personal experience है, कि जब हम लिखना शुरू करते हैं, तो हमें कुछ भी ध्यान नहीं आ अगर आपने practice नहीं की है, तो आपका कोई भी quality answer नहीं होगा वहाँ पे, आपको अगर अच्छा paper करना है, तो उसके लिए आप इसी से पता कर सकते हो, कि उस दौरान paper में आपको सोचने की, याद घरने की फुरसत नहीं होती है,